आप में से जो भी लोग हमारी वेबसाइट को फॉलो करते हैं वो जानते होंगे कि last week US company Boeing ने Indian Air Force को अपना नया KC-46 aerial tanker offer किया है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जिसे इंडियन मीडिया में ज़्यादा कवर नहीं किया गया है। आज के इस Guarding India के Video में हम आपको Boeing के इस नए टैंकर KC-46 के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि Indian Air Force को इन टैंकर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत क्यों है। स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा अपडेट, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो Video को शेयर ज़रूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं फिर। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी Indian Air Force two front war यानी एक साथ पाकिस्तान और चाइना के हमले का सामना करने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए ये ज़रूरी है कि Indian Air Force के फाइटर्स ज़्यादा से ज़्यादा समय तक हवा में रहें और लगातार पाकिस्तानी और चाइनीज फाइटर्स जेट्स को वॉर के टाइम डिस्ट्रॉय कर सके। इस काम के लिए उन्हें हवा में ही refueling की ज़रूरत होती है और इस काम के लिए यूज़ किया जाता है aerial tankers. एक aerial tanker में जेट फ्यूल भरा जाता है जो कि aerial tanker के यूज़ से कहीं ज़्यादा होता है और इसी फ्यूल को फ्यूल ट्रांसफरिंग सिस्टम्स के द्वारा फाइटर जेट्स में ट्रांसफर किया जाता है। फाइटर जेट्स में aerial tanker से हवा में फ्यूल लेने के लिए एरियल refueling प्रोब लगा होता है। कुछ एयरक्राफ्ट्स जैसे कि दसाल्ट राफेल और हाल तेजस में ये एरियल refueling प्रोब बाहर लगा रहता है, जिसे आप Video में क्लियरली देख सकते हैं। अभी Indian Air Force के पास छह I L seventy eight M K I aerial tankers हैं जिन्हें Indian Air Force ने यूक्रेन से खरीदा था और इनकी फर्स्ट फ्लाइट 11 जनवरी 2003 में हुई थी। Indian Air Force I L seventy eight M K I aircraft को मिड एयर refueling सिस्टम यानी मार्स भी कहते हैं। I L seventy eight M K I में तीन refueling पॉइंट्स होते हैं, जिसमें से दो refueling पॉइंट्स दोनों विंग्स के एंड में और एक टेल के पास लगा होता है। इन refueling पॉइंट्स के ऊपर refueling पॉट्स लगे होते हैं जिसे आप Video में देख सकते हैं। I L seventy eight M K I aerial tanker एक बार में 110 टन फ्यूल ले जाता है और एक फ्लाइट में 6 से 8 सुखोई 30 एम के आई फाइटर्स जेट्स को रिफ्यूल कर सकता है, जिससे सुखोई 30 एम के आई फाइटर्स लगातार 10 घंटे तक हवा में रह सकते हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि पाकिस्तान एयरफोर्स के पास भी चार I L seventy eight M P aerial tankers हैं, जिसमें यूक्रेन के बने हुए रिमूवेबल फ्यूल टैंक्स और U P A Z refuelling pods लगे हैं। लेकिन पाकिस्तान एयरफोर्स के ये I L seventy eight M P tanker Ukraine air force के पुराने टैंकर हैं, जिनकी परफॉर्मेंस Indian Air Force के I L seventy eight M K I aerial tanker से कम है। अब बात करते हैं चाइनीज एयरफोर्स की। अभी चाइनीज एयरफोर्स यानी पी एल ए ए एफ के पास 13 aerial tanker हैं, जिसमें से 3 I L seventy eight M P aerial tanker हैं। इसके अलावा चाइनीज एयरफोर्स के पास 10 Xi'an H Y six aerial tankers भी हैं। चाइनीज और पाकिस्तानी एयरफोर्स के aerial tankers की बात करने के बाद अब आते हैं Indian Air Force की फ्यूचर रिक्वायरमेंट पर।
Indian Air Force को अभी छह और aerial tankers चाहिए और 2006 से दो बार Indian Air Force छह aerial tanker की खरीदने के लिए टेंडर इशू किए थे और दोनों ही बार Airbus A three thirty M R T T aerial tankers को विनर सेलेक्ट किया गया था। लेकिन दोनों बार मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इन सिस्टम्स की हाई कॉस्ट के चलते डील को कैंसिल कर दिया था, जिसके चलते 15 साल बाद भी Indian Air Force को कोई भी नया aerial tanker नहीं मिला है। 2020 में india ने अपनी डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी में चेंज किया और मिलिट्री सिस्टम्स को लीज पर यानी किराए पर लेने का सिस्टम शुरू किया। इसके बाद Airbus ने Indian Air Force को अपने Airbus A three thirty M R T T aerial tanker को लीज पर देने का ऑफर दिया है, जिसमें india को अभी कम पेमेंट करनी होगी। इसके अलावा फ्रांस ने भी india को Airbus A three thirty M R T T tanker कम रेट पर एक गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के अंदर देने की बात की है। इन दोनों ही ऑफर्स पर अभी इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री विचार कर रही है। अब हम आपको Airbus aerial tanker के बारे में बताएंगे। इस aerial tanker का पूरा नाम Airbus A three thirty multi role tanker transport यानी MRTT है। ये टैंकर Airbus के civilian Airbus A three thirty passenger aircraft की डिजाइन पर बनाए गए हैं। Airbus A three thirty M R T T एक मल्टी रोल टैंकर है जो कि जेट फ्यूल या मिलिट्री कार्गो या दोनों एक साथ ले जा सकता है। एक A three thirty M R T T aerial tanker एक बार में 111 टन फ्यूल और 45 टन कार्गो ले जा सकता है, जो कि Indian Air Force के I L seventy eight M K I से पूरे 46 टन ज्यादा है। इसके अलावा लद्दाख इन स्टैंड ऑफ जैसे सिचुएशन में ये 380 फुल्ली आर्मर्ड ट्रूप्स को भी ले जा सकता है। अपनी इन्हीं क्वालिटीज के चलते अब तक दुनिया के 12 देश 60 Airbus A three thirty M R T T aerial tankers का ऑर्डर दे चुके हैं। Airbus के aerial tanker की बात करने के बाद अब आते हैं यूएस यानी Boeing के ऑफर पर। Boeing के aerial tanker को Boeing KC-46 Pegasus कहते हैं, जो कि Boeing 767 सिविलियन एयरक्राफ्ट के ऊपर बनाया गया है। इसमें दो बड़े जेट इंजन लगे हैं और ये Boeing के कई एयरक्राफ्ट की बेस्ट टेक्नोलॉजीज को यूज करते हुए बनाया गया है। एक aerial tanker होने के अलावा Boeing KC-46 tanker passengers, cargo और मेडिकल इवैक्यूएशन भी कर सकता है। Boeing KC-46 tanker में कई तरह का प्रोटेक्टिव सिस्टम लगे होते हैं, जिससे ये मीडियम थ्रेट एनवायरनमेंट में भी आराम से ऑपरेट कर सकते हैं। Boeing KC-46 एक बार में 96 टन फ्यूल या 18 पैलेट्स या 54 इंजर्ड सोल्जर्स को ले जा सकता है। Boeing KC-46 और Airbus A330 MRTT aerial tankers की कैपेबिलिटीज को कवर करने के बाद टीम Guarding India की तरफ से मैं आपको इतना ही बताना चाहूंगा कि ये दोनों ही aerial tanker Indian Air Force की I L seventy eight M K I से बहुत अच्छे मल्टी रोल टैंकर्स हैं और इनमें से कोई भी एक सिलेक्ट हो सकता है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये डिसीजन गवर्नमेंट ऑफ india को जल्द ही लेना होगा, क्योंकि Indian air force को इन टैंकर्स की बहुत जरूरत है जो कि नए एयरक्राफ्ट जैसे कि तिरासी हाल तेजस एम के वन ए के आने के बाद और भी बढ़ जाएगी, क्योंकि इन सभी एयरक्राफ्ट्स में एरियल refueling कैपेसिटी है जिन्हें Indian air force के छह I L seventy eight M K I tankers पूरी नहीं कर पाएंगे। इसी के साथ इस Video को हम यहाँ पर एंड करते हैं। Video अगर अच्छी लगी हो तो Video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम इसी तरह आपके लिए डिफेंस रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। मिलते हैं आपसे जल्दी एक नई Video में। जय हिंद।